प्रीवियसली हमने किंगडम प्रोटिस्टा पूरा डिटेल में पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे थर्ड किंगडम, जिसको कहते हैं किंगडम फंजाई। किंगडम फंजाई जो है फंगस से मिलकर बना होता है। फंगस जो है वो सारे किंगडम फंजाई में प्रेजेंट होते हैं। तो ये किंगडम फंजाई जो है ऑब्वियसली नाम से पता चल रहा है, ये फंजाई ऑर्गेनिज्म से मिलके बना हुआ है। हेट्रोट्रॉपिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं फंजाई, ये जैसा कि मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूँ। और शायद आपको पता हो कि मशरूम्स जो होते हैं वो भी एक तरह के फंजाई ही होते हैं, एक तरह के फंगस ही होते हैं जिसको आप खाते हो। और फंजाई जो है मल्टी सेलुलर होता है, ये भी मैंने आपको पढ़ा रखा है, बताया था पहले। फंगस जो है वो, फंजाई जो है वो मल्टी सेलुलर होता है, पर उसमें एक एक्सेप्शन होता है, यीस्ट। यीस्ट जो होता है वो यूनिसेलुलर होता है, और ये यीस्ट जो होता है वो यूज़ होता है बेकिंग इंडस्ट्रीज़ में टू मेक केक्स, और ये ब्रूइंग इंडस्ट्री में भी यूज़ होता है बियर और अल्कोहल बनाने को। तो ये एक्सेप्शन आप ज़रूर याद रखना। और फंगस जो है वो फिलामेंटस होते हैं, उनकी बॉडी जो है वो फिलामेंट जैसी होती है, फिलामेंटस बॉडी होती है। और फंगस की बॉडी जो है वो कंसिस्ट करती है लॉन्ग और थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर, जिसको कहते हैं हाइफी। तो फंगस की बॉडी जो है वो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स हाइफी से मिलकर बनी होती है, और इस नेटवर्क ऑफ हाइफी को क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है माइसीलियम। मतलब कहीं पे भी नेटवर्क ऑफ हाइफी बन गया है, मतलब काफ़ी सारे हाइफी इकट्ठा होके बन गए हैं, तो उस नेटवर्क ऑफ हाइफी को क्या कहा जाएगा? माइसीलियम कहा जाएगा। और हाइफी जैसा मैंने आपको पढ़ा दिया है, जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं इनकी बॉडी में, उसको हाइफी कहते हैं। और हाइफी अगर मल्टी न्यूक्लिएटेड हो जाए, उसके साइटोप्लाज्म में मल्टी न्यूक्लियस प्रेजेंट हो, तो उस मल्टी न्यूक्लिएटेड हाइफी को क्या कहा जाता है? को कहा जाता है सीनोसाइटिक हाइफी। और एक दूसरी तरह की हाइफी भी प्रेजेंट होती है जिसमें जो है यहाँ पे उसके क्रॉस वॉल्स में सेप्टम प्रेजेंट होता है। तो ये दूसरी तरह की एक हाइफी प्रेजेंट होती है और एक हाइफी इस तरह की प्रेजेंट होती है फंजाई में, ये आप याद रखना। सेल वॉल जो होती है, मैं पढ़ा चुका हूँ आपको पहले भी कि काइटिन और पॉलीसैकेराइड से मिलके बनी होती है।
फंजाई की। और फंगस जो है वो हेट्रोट्रॉफ्स होते हैं, ये मैंने आपको बता दिया है। अब हेट्रोट्रॉफ्स होते हैं तो या तो सेप्रोफाइट हो सकते हैं, सेप्रोफाइट भी होते हैं इनमें कुछ फंगस, और कुछ पैरासिटिक भी होते हैं और कुछ सिम्बायोन्ट्स भी होते हैं। पैरासिटिक वो वाले फंगस होते हैं जो प्लांट और एनिमल्स में जो है डिजीज़ कॉज करते हैं किसी तरीके से। सेप्रोफाइट्स मोस्टली सेप्रोफाइट्स होते हैं क्योंकि वो डेड और डिकेइंग मैटर पे जो है फीड करते हैं। और सिम्बायोन्ट्स मतलब सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रहते हैं किसी और अदर ऑर्गेनिज्म के साथ, ताकि अपने फूड और शेल्टर की डिमांड को जो है मीट कर सके। तो उस तरीके से सिम्बायोन्ट्स के फॉर्म में रहते हैं। तो सिम्बायोन्ट्स के फॉर्म में रहते हैं तो फंगस जो है दो तरीके से रहता है सिम्बायोन्ट रिलेशनशिप में। फंजाई जो है एल्गी के साथ रहता है अगर सिम्बायोटिक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में, तो उसको कहते हैं लाइकेन। लाइकेन जो होता है वो होता है फंगस और एल्गी का सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। फंगस अगर प्लांट्स की रूट के साथ अगर सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रहे तो उसको कहते हैं माइकोराइजा। इसको आप ज़रूर याद रखना ये दो पॉइंट, क्योंकि ये ज़रूर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं और ये नीट पॉइंट ऑफ व्यू से भी और आपके एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये ज़रूर आप याद रखना। अब रिप्रोडक्शन की बात करें फंजाई में, तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो है बडिंग, फ्रेगमेंटेशन इसके थ्रू हो सकती है। और जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होती है वो मोस्टली होती है स्पोर्स के थ्रू, जिन स्पोर्स का नाम होता है कोनिडिया, स्पोरेंजियोस्पोर्स और जू स्पोर्स। जू स्पोर्स जो है वो मोटाइल स्पोर्स होते हैं, ये आप याद रखना। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो इनके में होती है वो भी स्पोर्स के थ्रू होती है और उन स्पोर्स का नाम होता है oospores, ascospores and basidiospores. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी याद रखना। और सेक्सुअल साइकिल जो है वो इन्वॉल्व करती है थ्री स्टेप्स को। पहले का नाम होता है प्लाज्मोगेमी, दूसरे का नाम होता है कैरियोगेमी और तीसरे का नाम होता है मियोसिस। सेक्सुअल साइकिल में फर्स्ट स्टेप क्या होता है, वो होता है प्लाज्मोगेमी। प्लाज्मोगेमी में क्या होता है, फ्यूजन होता है प्रोटोप्लाज्म का। प्रोटोप्लाज्म ऑफ मोटाइल या नॉन मोटाइल जो गैमीट्स प्रोड्यूस होते हैं उनके प्रोटोप्लाज्म का जो है फ्यूजन होता है। और प्रोटोप्लाज्म क्या होता है, प्रोटोप्लाज्म जो है साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस जो है इन दोनों को कंबाइंड करके जो है प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। तो प्रोटोप्लाज्म का फ्यूजन हो जाता है फर्स्ट स्टेप में। और सेकंड स्टेप में क्या होता है, और सेकंड स्टेप कैरियोगेमी में क्या होता है, कैरियन का मतलब क्या होता है न्यूक्लियस, और गैमी का मतलब क्या होता है फ्यूजन। तो इसमें नाम से ही पता चल रहा है कि दो न्यूक्लियाई जो प्रेजेंट हैं उनका जो है फ्यूजन हो जाता है। और अब यहाँ पे थर्ड स्टेप में जो है जाइगोट की फॉर्मेशन हो गई है। अब जाइगोट जो है उसका क्या होगा, मियोसिस होगा। अब जाइगोट फर्दर मियोसिस डिवीजन इसमें होगी और ये फर्दर जो है अब हैप्लॉइड स्पोर्स प्रोड्यूस कर देगा। फंगस की सेक्सुअल साइकिल के हमने थ्री स्टेप्स पढ़ लिए। अब फंगस जो है रिप्रोड्यूस अगर सेक्सुअली करेगा तो उसमें क्या होगा, दो हाइफी जो होते हैं, हाइफी जो नेटवर्क थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं बॉडी में फंगस के, वो उसमें से दो हाइफी जो हैं वो, तो एक हाइफी एक फंजाई का और एक हाइफी दूसरे फंजाई का मिलके जो है फ्यूज हो जाएंगे टुगेदर, एक साथ जो है फ्यूज हो जाएंगे और डिप्लॉयड सेल की फॉर्मेशन कर देंगे। मोस्ट केसेस में जो है ये, ये वाला ये चीज़ होती है, पर कुछ केसेस में क्या होता है कि अब जो, अ, फंजाई होते हैं उसके जो है चार टाइप होती है, उनमें से दो टाइप होती हैं, जिस एक का नाम होता है एस्कोमाइसिटीज और दूसरे का नाम होता है बेसिडियोमाइसिटीज। अभी आप सिर्फ ये दो नाम याद रख लीजिए। अभी ये सब एक्सप्लेन करने के बाद जो है फंजाई की टाइप भी हम डिस्कस करेंगे और जो चार टाइप है उनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। अभी आप बस ये याद रखिए कि एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज में जो है ये वाला केस नहीं होता है, उसमें एक अलग केस होता है। उसमें क्या होता है, एक इंटर, एक इंटरवीनिंग स्टेज, एक इंटरवल स्टेज बन जाती है जिसमें दो न्यूक्लियाई पर सेल डेवलप हो जाता है। ये एक टेम्परेरी कंडीशन होती है जिस कंडीशन को कहते हैं डाइकैरियन और फेस को कहते हैं डाइकैरियन फेस। और फिर बाद में ये दो न्यूक्लियाई, अ, आपस में फ्यूज़ होकर जो है डिप्लॉयड सेल की फॉर्मेशन कर देते हैं, तो बाद में ये चीज़ हो जाती है। पर बीच में ये एक इंटरवीनिंग स्टेज बनती है जिसको मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। और फंजाई जो है वो फ्रूटिंग बॉडीज़, अ, की फॉर्मेशन करता है। फ्रूटिंग बॉडीज़ जो है वो हैप्लॉइड स्पोर्स बनाती है। हैप्लॉइड स्पोर्स जो है फिर फर्दर जो है या तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर सकता है या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर सकता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। फंजाई में मेन होती है फ्रूटिंग बॉडी, जिसकी वजह से स्पोर्स की फॉर्मेशन होती है और जिसकी वजह से जो है वो रिप्रोडक्शन कर पाता है। ये आप पॉइंट ज़रूर याद रखना।
अब मॉर्फोलॉजी ऑफ माइसीलियम, मतलब माइसीलियम किस तरीके का है, किस टाइप का है देखने में, और स्पोर फॉर्मेशन किस तरीके से हो रही है, और फ्रूटिंग बॉडीज़ किस तरीके की है, किस टाइप की है, ये जो है अलग-अलग होती है फंजाई में। तो ये इनकी जो क्या-क्या डिफरेंस है इनकी, अ, माइसीलियम की मॉर्फोलॉजी में, स्पोर फॉर्मेशन में और फ्रूटिंग बॉडीज़ में, तो उसके बेसिस पे जो है फंजाई को फोर पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहले का नाम होता है फाइकोमाइसिटीज, दूसरे का नाम होता है एस्कोमाइसिटीज, तीसरे का नाम होता है बेसिडियोमाइसिटीज, चौथे का नाम होता है ड्यूट्रोमाइसिटीज। अब हम एक एक करके ये चारों टाइप ऑफ फंजाई को डिस्कस करेंगे। अब हम बात करेंगे फर्स्ट टाइप ऑफ फंजाई की, जिसको हम फाइकोमाइसिटीज कहते हैं। फाइकोमाइसिटीज जो होते हैं वो मिलते हैं एक्वेटिक हैबिटेट्स में, डिकेइंग वुड में और मॉइस्ट और डैम्प प्लेसेस में जो है ये मिलते हैं। और ये रहते हैं as obligate parasites on plants. अब ऑब्लिगेट पैरासाइट का मतलब क्या होता है? पैरासाइट जो है दो तरीके के होते हैं, एक होता है ऑब्लिगेट और दूसरा होता है फैकल्टेटिव। फैकल्टेटिव का मतलब होता है, फैकल्टेटिव पैरासाइट का मतलब होता है जो पैरासाइट जो है स्ट्रिक्टली पैरासाइट नहीं होता है, ये कभी कभार फ्री लिविंग भी रह सकता है और ये एज पैरासाइट भी रह सकता है। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि ये पैरास एज अ पैरासाइट ही रहेगा ये ऑर्गेनिज्म। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को क्या कहेंगे? फैकल्टेटिव पैरासाइट कहेंगे, जो कि स्ट्रिक्टली पैरासाइट नहीं होता है। अब ऑब्लिगेट पैरासाइट की बात करें तो ऑब्लिगेट पैरासाइट जो है वो स्ट्रिक्टली जो है वो पैरासाइट होता है, स्ट्रिक्टली पैरासाइट होता है। तो फाइकोमाइसिटीज जो है वो ऑब्लिगेट मतलब स्ट्रिक्टली पैरासाइट्स होते हैं प्लांट्स के ऊपर। और माइसीलियम जो है इनका एसेप्टेट होता है। एसेप्टेट का मतलब क्या होता है? विदाउट सेप्टम, मतलब कोई भी सेप्टम या पार्टीशन इनके माइसीलियम में प्रेजेंट नहीं होता है। और सी एंड सीनोसाइटिक होता है मतलब multi multi nucleate, multi nucleate मतलब मल्टीपल न्यूक्लियस प्रेजेंट होंगे इनके साइटोप्लाज्म में। तो ऐसे माइसीलियम को क्या कहते हैं? सीनोसाइटिक। अब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो जूस्पोर्स के थ्रू होती है, और जूस्पोर्स क्या होते हैं? जूस्पोर्स होते हैं मोटाइल, और एप्लेनोस्पोर्स के थ्रू होती है जो होते हैं नॉन मोटाइल। और एप्लेनोस्पोर्स जो है एक टाइप ऑफ स्पोरेंजियोस्पोर्स है। स्पोरेंजियोस्पोर्स क्या होता है? स्पोरेंजियोस्पोर्स जो है वो नॉन मोटाइल स्पोर्स होते हैं जो कि स्पोरेंजिया प्रेजेंट होता है इनकी बॉडी में, स्पोरेंजिया जो कि, और ये स्पोरेंजियोफोर से कनेक्ट होता है, और इस स्पोरेंजियो, स्पोरेंजिया जो है वो प्रोड्यू-, एंडोजीनियसली प्रोड्यूस करता है इन स्पोर्स को, जिनको कहते हैं स्पोरेंजियोस्पोर्स। और अब बात करें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होती है वो होती है जाइगोस्पोर के थ्रू। तो जाइगोस्पोर कैसे फॉर्म होता है? दो स्पोर जब एक साथ मेट कर लेते हैं तो जो है जाइगोस्पोर की फॉर्मेशन होती है। और ये जो स्पोर्स जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहे हैं ये या तो आइसोगैमस हो सकते हैं, मतलब सिमिलर हो सकते हैं, या एनाइसोगैमस हो सकते हैं, मतलब डिसिमिलर हो सकते हैं, मतलब एक दूसरे के जैसे नहीं होंगे। और ऊगैमस हो सकते हैं। ऊगैमस का मतलब होता है जिसमें एक फीमेल स्पोर होता है जो कि नॉन मोटाइल होता है और एक मेल स्पोर होता है जो कि मोटाइल होता है। वो ये दोनों जो है एक दूसरे के साथ फ्यूज करते हैं और फिर डिप्लॉयड फंगस की बॉडी का, फंगस बॉडी को प्रोड्यूस करते हैं। अभी प्रीवियसली मैंने आपको पढ़ाया था कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में फंजाई की तीन स्टेप्स होते हैं। पहला स्टेप होता है प्लाज्मोगेमी। प्लाज्मोगेमी में जो है प्रोटोप्लाज्म मतलब साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस की फ्यूजन होती है। तो ये जो आइसोगैमस, अ, स्पोर्स हैं, ये जो सिमिलर स्पोर्स जब एक दूसरे के साथ फ्यूज करेंगे, अपने प्रोटोप्लाज्म को फ्यूज करेंगे, तो इस प्लाज्मोगेमी को क्या कहा जाएगा? आइसोगैमी। और इस, अ, जिसमें एनाइसोगैमस स्पोर्स, अ, इंटरेक्ट कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ फ्यूज कर रहे हैं, उसको क्या कहा जाएगा? एनाइसोगैमी। और इस वाली को क्या कहा जाएगा? ऊगैमी। तो ये एक तरह की प्लाज्मोगेमी ही तो है। ये फर्स्ट स्टेप ये हो गया। अब सेकंड स्टेप में क्या होता है? सेकंड स्टेप थी कैरियोगेमी। कैरियोगेमी में क्या होगा? कैरियोगेमी में मैंने आपको पढ़ाया था कि न्यूक्लियस जो है वो फ्यूज कर जाएंगे और डिप्लॉयड ये बॉडी की फॉर्मेशन हो जाएगी, डिप्लॉयड बॉडी की फॉर्मेशन हो जाएगी और इससे जो है ये फंगस प्रोड्यूस हो जाएगा। और फिर थर्ड स्टेप होता था मियोसिस। मियोसिस में क्या होता है, ये फंगस जो है ये फ्रूटिंग बॉडीज़ की फॉर्मेशन कर देते हैं अपने, अ, बॉडी में, अपने माइसीलियम में जो है फ्रूटिंग बॉडीज़ की फॉर्मेशन कर देते हैं। और ये फ्रूटिंग बॉडीज़ जो है फिर मियोसिस इनके अंदर होगा, रिडक्शनल डिवीजन जिसको कहते हैं, और ये फिर जो है स्पोर्स को प्रोड्यूस कर देंगे। अब ये स्पोर्स जो है या तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करे या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करे, किसी भी तरीके से जो है नए फंजाई को प्रोड्यूस कर देंगे। तो इस तरीके से जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है फंगस में।
अब हम पढ़ेंगे सेकेंड टाइप ऑफ फंजाई जिसको कहते हैं ascomycetes, commonly known as sac fungi. Ascomycetes को जो है कॉमनली सैक फंजाई कहा जाता है, तो ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ज़रूर आप याद रखना। मोस्टली मल्टीसेलुलर होते हैं ये और यूनिसेलुलर कुछ केसेस में होते हैं, ये एक एक्सेप्शन है। इसका एग्जाम्पल होता है यीस्ट। यीस्ट जो है वो एस्कोमाइसिटीज होता है पर वो यूनिसेलुलर होता है, और यीस्ट को जो है साइंटिफिकली सैक्रोमाइसिस कहा जाता है। इसकी माइसेलियम जो होती है वो ब्रांच्ड होती है और सेप्टेट होती है, मतलब उसमें ब्रांच, ब्रांच होती है और सेप्टम होती है, मतलब पार्टीशन प्रेजेंट होती है उसके माइसीलियम में। और एसेक्सुअल स्पोर्स जो है वो कोनिडिया होते हैं, और कोनिडिया जो है एक्सोजेनियसली कोनिडियोफोर्स के ऊपर जो है एक्सोजेनियसली जो है प्रोड्यूस होते हैं कोनिडिया, कोनिडियोफोर्स के ऊपर एक्सोजेनियसली प्रोड्यूस होते हैं। और सेक्सुअल स्पोर्स जो है एस्कोस्पोर्स, ये इंडोजीनियसली, एंडोजीनियसली जो है सैक लाइक स्ट्रक्चर एसआई के अंदर जो है ये प्रोड्यूस होते हैं एस्कोस्पोर्स। ये जो स्पोर्स एसआई के अंदर प्रोड्यूस हो रहे हैं इनको कहेंगे एस्कोस्पोर्स। तो ये एंडोजेनियसली प्रोड्यूस होते हैं, मतलब एसआई एक सैक लाइक स्ट्रक्चर के अंदर प्रोड्यूस होते हैं। और उनकी फ्रूटिंग बॉडीज़ जो है उनको कहते हैं एस्कोकार्प्स। तो डिफरेंट फ्रूटिंग बॉडीज़ के अंदर ये प्रोड्यूस होते हैं, तो उन फ्रूटिंग बॉडीज़ को कहा जाता है एस्कोकार्प्स। ये सब आप, ये सारे पॉइंट्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको आप याद रखना। और कुछ एग्जांपल्स फंजाई के जो कि एस्कोमाइसिटीज़ के अंदर आते हैं वो है एस्परजिलस, क्लेविसेप्स और न्यूरोस्पोरा। न्यूरोस्पोरा जो है बायोकेमिकल और जेनेटिक वर्क में यूज़ होता है। तो ये एग्जाम्पल्स आप याद रखना। अब हम पढ़ेंगे तीसरे टाइप ऑफ फंजाई के बारे में जो होता है बेसिडियोमाइसिटीज़। बेसिडियोमाइसिटीज़ को कॉमनली कहा जाता है दी क्लब फंजाई, और ये जो है ग्रो करते हैं सॉइल में और ट्री स्टम्प्स में, और एज पैरासाइट्स ये रहते हैं प्लांट्स में। और जो ये प्लांट्स में डिजीज़ कॉज करते हैं, मतलब रस्टिंग कर देते हैं क्रॉप्स की, तो वीट में ये जो है रस्टिंग कॉज करते हैं, इसलिए इनको जो है रस्ट फंजाई भी कहा जाता है। इनकी जो स्पीशीज़ प्रेजेंट होती हैं जो बेसिडियोमाइसिटीज़ में। और ये एक और डिजीज़ कॉज करते हैं जिसको कहते हैं स्मट, स्मट डिजीज़। तो उसमें जो है वाइट वाइट पाउचेस पड़ जाते हैं वीट और जो क्रॉप्स होते हैं उसमें, तो इसलिए इस फंजाई को कहा जाता है स्मट फंजाई, जो ये स्मट दो जो ये स्पीशीज़ है इस बेसिडियोमाइसिटीज़ में।
तो माइसीलियम जो है इनका होता है ब्रांच्ड और सेप्टेट। एसेक्सुअल स्पोर्स जो है वो प्रेजेंट नहीं होते हैं, एब्सेंट होते हैं, और सेक्स ऑर्गन्स भी इनके पास प्रेजेंट नहीं होते हैं। जो इनका प्रोटोप्लाज्म, जो इनकी प्लाज्मोगैमी होती है वो होती है सोमैटिक सेल्स के थ्रू। तो सोमैटिक सेल्स जो है एक दूसरे के साथ फ्यूज़ करते हैं और बेसिडियम बना देते हैं, और बेसिडियम में जो है फिर फर्दर कैरियोगैमी और मियोसिस होता है और फोर बेसिडियोस्पोर्स प्रोड्यूस हो जाते हैं। ये बेसिडियोस्पोर्स जो है एक्सोजीनियसली प्रोड्यूस होते हैं, मतलब आउटसाइड में प्रोड्यूस होते हैं बेसिडियम के। ये जो है बेसिडियम है, और ये जो फ्रूटिंग बॉडीज़ में अरेंज्ड होता है उन फ्रूटिंग बॉडीज़ को कहा जाता है बेसिडियो कार्प्स। अभी मैंने आपको पढ़ाया था कि ये जो पैरासाइट्स एज पैरासाइट्स भी रहते हैं बेसिडियोमाइसिटीज प्लांट्स में, और रस्ट और स्मट फंजाई जो है इनकी स्पीशीज़ को कहा जाता है। तो ये जो रस्ट फंजाई होता है ये इसका नाम होता है पक्सीनिया। पक्सीनिया जो है इसको रस्ट फंजाई कहा जाता है, और स्मट फंजाई जो होता है वो होता है यूस्टिलेगो। ये आप ज़रूर याद रखना। और इस बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर जो है मशरूम्स जो है उन वो आते हैं, तो एगेरिकस जो मशरूम है वो स्पीशी इन बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर आती है। तो ये तीन स्पीशीज़ जो हैं वो बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर आती है, और इस ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है रस्ट और स्मट फंजाई। तो ये आप ज़रूर याद रखना कि रस्ट फंजाई जो होता है वो होता है पक्सीनिया, और स्मट फंजाई जो होता है वो होता है यूस्टिलेगो। तो अब बात करेंगे फोर्थ और लास्ट टाइप ऑफ फंजाई की, जिसको कहते हैं ड्यूट्रोमाइसिटीज। ड्यूट्रोमाइसिटीज जो है उनको कॉमनली कहा जाता है इम्परफेक्ट फंजाई। इम्परफेक्ट फंजाई इसको क्यों कहा जाता है? क्योंकि ओनली एसेक्सुअल और vegetative phase of these fungi are known. सिर्फ एसेक्सुअल और वेजिटेटिव फेज जो है, फेजेस जो है इस फंजाई की हमें पता है। हमें सिर्फ यही पता है कि एसेक्सुअल और वेजिटेटिव फेज में इसकी रिप्रोडक्शन होती है। सेक्सुअल फेज के रिप्रोडक्शन की इस ड्यूट्रोमाइसिटीज़ में हमें कोई जानकारी नहीं है। तो ड्यूट्रोमाइसिटीज़ रिप्रोड्यूस करते हैं सिर्फ एसेक्सुअल स्पोर्स कोनिडिया के थ्रू, ये आप ज़रूर याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है। और माइसीलियम जो है इनका वही है, सेप्टेट और ब्रांच्ड होता है। तो हमने तीन उसमें पढ़ लिया है टाइप्स में कि जिनमें माइसीलियम जो है सेप्टेट और ब्रांच्ड होता है। तो आपका एस्कोमाइसिटीज, बेसिडियोमाइसिटीज और ड्यूट्रोमाइसिटीज में जो माइसीलियम होता है वो सेप्टेट और ब्रांच्ड में होता है, सेप्टेट और ब्रांच्ड होता है। बाकी फाइकोमाइसिटीज में आपका जो है सीनोसाइटिक और एसेप्टेट जो है माइसीलियम होता है। तो ये पॉइंट, ये चीज़ आप याद रखना, इस तरीके से आप लर्न कर सकते हैं। और ये जो है या तो सेप्रोफाइट होंगे या पैरासाइट होंगे, पर मोस्टली जो है ये डीकम्पोजर्स होते हैं जो कि न्यूट्रिएंट साइकिलिंग और मिनरल साइकिलिंग में हेल्प करते हैं नेचर में। तो ये चीज़ है। और इसके एग्जाम्पल्स है ऑल्टरनेरिया और ट्राइकोडर्मा, तो इसके एग्जाम्पल्स भी आप याद रखना। अब जो है हम फोर्थ किंगडम, किंगडम प्लांटी और फिफ्थ किंगडम, किंगडम एनिमेलिया जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में दिए गए हैं उनको डिस्कस कर लेंगे। अभी प्रीवियसली हमने तीन किंगडम डिस्कस कर लिए हैं और लास्ट हमने अभी किंगडम फंजाई को डिस्कस किया था। अब किंगडम प्लांटी में क्या होता है, प्लांट्स और एल्गी इंक्लूड होते हैं। प्लांट्स के जो है फोर टाइप्स हैं, फोर टाइप्स में प्लांट्स डिवाइडेड होते हैं, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स। तो इन चारों ही टाइप्स को जो है डिटेल में डिस्कस किया गया है चैप्टर थ्री में, जो है प्लांट किंगडम आपके एनसीईआरटी में। तो इसके लिए जो है अलग से चैप्टर है पूरा, उसको जो चैप्टर थ्री है उसमें किंगडम प्लांटी को डिस्कस किया गया है। और chapter three kingdom plant, kingdom Plantae की वीडियो जो है मैं अभी डाल दूंगा अपने चैनल पे, वो आप और उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगा, तो वहाँ से आप चेकआउट कर लेना। और किंगडम एनिमेलिया में जो है एनिमल सारे जितने भी हैं इन्वर्टिब्रेट्स और वर्टिब्रेट्स को इंक्लूड किया गया है। और किंगडम एनिमेलिया जो है वो चैप्टर फोर है आपके एनसीईआरटी में। तो किंगडम एनिमेलिया के ऊपर मैं डिटेल में वीडियो बना चुका हूँ, उसकी वीडियो जो है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा और मेरे चैनल पे आपको किंगडम एनिमेलिया की वीडियो भी मिल जाएगी चैप्टर फोर की, तो वहाँ से आप इसको डिटेल में देख सकते हैं। अब इसके बाद चलिए आगे चलते हैं जो हमें पढ़ना है। आर एच विटेकर ने जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दी थी उसमें उन्होंने कुछ ऑर्गेनिजम्स को बिल्कुल ही इग्नोर कर दिया था, जैसे कि वायरसेस और लाइकेंस और प्रायंस और वायरॉइड्स कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं, इन सबको उन्होंने इग्नोर कर दिया था। अब इनको हम जो है ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि आपके सिलेबस में गिवन है। तो सबसे पहले अभी हम वायरसेस के बारे में पढ़ेंगे। तो वायरस जो है वो नॉन सेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है और वायरस वर्ड का मतलब होता है पॉइजनस फ्लूइड। और ये वर्ड जो है कॉइन का, कॉइन किसने करा था? लुइस पेस्ट्योर ने। लुइस पेस्ट्योर साइंटिस्ट जो थे उन्होंने ये वायरस वर्ड दिया था। उसके बाद डीजे इवानोव्स्की एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये देखा यार कुछ माइक्रोब्स जो हैं वो डिजीज़ कॉज कर रहे हैं टोबैको में, और उन्होंने उन माइक्रोब्स को जो है बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर के थ्रू पास कराया, तो वो बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर के भी पार चले गए, मतलब उन्होंने बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर को भी क्रॉस कर दिया। तो इससे डीजे इवानोव्स्की को ये पता चल गया कि भाई ये साहब ये बैक्टीरिया तो है नहीं। तो उन माइक्रोब्स को जो है फिर टोबैको मोज़ेक वायरस का नाम दिया गया। टोबैको मोज़ेक वायरस जो है वो टोबैको प्लांट में मोज़ेक डिजीज़ जो है वो कॉज करता है। और टोबैको मोज़ेक वायरस का स्ट्रक्चर जो है कुछ इस तरीके से होता है, ये उसका आरएनए होता है और ये जो है उसका कैप्सिड मतलब प्रोटीन कोट होता है। एम फिर उसके बाद एम डब्ल्यू बेजरनिक आए। एम डब्ल्यू बेजरनिक ने ये ऑब्जर्व करा कि जब इन्फेक्टेड टोबैको प्लांट्स है, जब उनको हेल्दी टोबैको प्लांट्स के साथ रखा जाता है तो हेल्दी टोबैको प्लांट्स जो है वो भी इन्फेक्टेड हो जाते हैं। तो फिर उस फ्लूइड को जब इन्होंने एक्सट्रैक्ट करा तो उस फ्लूइड का नाम रखा कंटेजियम वीवम फ्लूइडम, मतलब इन्फेक्शियस लिविंग फ्लूइड। उसके बाद फिर डब्ल्यू एम स्टैनली आए, इन्होंने जो है वायरस को पहली बार क्रिस्टलाइज करा। इन्होंने ये दिखाया कि वायरसेस को जो है क्रिस्टलाइज कर सकते हैं हम। और फिर क्रिस्टलाइजेशन में इन्हें पता चला कि मेनली जो है क्रिस्टल्स में जो फॉर्म हुई है उनमें जो है प्रोटीन प्रेजेंट है। तो इससे फिर हमें पता चला कि जो वायरस होता है उसमें मेनली जो है प्रोटीन कोट होता है और उसके अंदर जो है एक जेनेटिक मटेरियल होता है उसके अंदर, वायरस के अंदर। क्या है वायरस होता है एक नॉर्मल प्रोटीन स्ट्रक्चर जो कि नॉन सेलुलर होता है। प्रोटीन एक नॉर्मल प्रोटीन स्ट्रक्चर जिसके अंदर जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है। ये जेनेटिक मटेरियल या तो आरएनए हो सकता है या डीएनए हो सकता है। और वायरसेस जो है वो ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं, मतलब स्ट्रिक्टली पैरासाइट होते हैं और डिजीज़ कॉजिंग होते हैं प्लांट्स और एनिमल्स दोनों में। और ये जो है डिफरेंट टाइप की डिजीज़ जैसे स्मॉल पॉक्स, मम्प्स और कॉमन कोल्ड, ये जो है इस तरह की डिजीज़ जो है ह्यूमंस में कॉज करते हैं वायरसेस। और वायरसेस जो है अपने होस्ट बॉडी के बाहर जो है इन्फेक्टिव नहीं होता है। जैसे ही वो होस्ट बॉडी में एंटर करेगा और तब से ही वो अपना इन्फेक्शन जो है स्टार्ट कर देता है, इन्फेक्ट करना स्टार्ट कर देता है होस्ट बॉडी को। तो वायरस की ये खूबी होती है और ये सारी डिजीज़ जो है वो कॉज करता है ह्यूमंस में। और प्लांट्स में जो है लीफ का येलो पड़ जाना, लीफ येलोइंग और ड्वार्फिंग ऑफ प्लांट और स्टंटेड ग्रोथ, ये सारी चीज़ें जो है, ये सारी डिजीज़ेज जो है वायरसेस प्लांट में कॉज करते हैं।
अब सेकंड जो ऑर्गेनिज्म था वो था वायरॉइड, जिसको आर एच विटेकर ने अपनी फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में जगह नहीं दी थी, जिसको हम डिस्कस करेंगे। वायरॉइड्स जो है 1971 में टीओ डाइनर साइंटिस्ट ने एक नया इन्फेक्शियस एजेंट, एक नया इन्फेक्शियस माइक्रोब ढूंढा, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म ढूंढा जो कि स्मॉलर था वायरस, वायरसेस से, वायरस से ये स्मॉलर था और ये जो है potato spindle tuber disease cause करता है पोटैटो में। और ये जो है वायरॉइड्स जो होते हैं ये फ्री आरएनए होते हैं, मतलब इनके अंदर जो है प्रोटीन कोट नहीं होता है। तो एक वायरस और वायरॉइड में डिफरेंस यही होता है कि वायरस जो होता है उसके अंदर प्रोटीन कोट होता है और जेनेटिक मटेरियल होता है, पर इसमें क्या होता है कि प्रोटीन कोट प्रेजेंट नहीं होता है, बस जेनेटिक मटेरियल होता है और वो भी आरएनए होता है। और ये आरएनए जो होता है ये इसका मॉलिक्यूलर वेट भी जो है वो कम होता है काफ़ी। तो ये वायरॉइड्स में ये सारी चीज़ें होती हैं। तीसरा जो ऑर्गेनिज्म है वो है लाइकेंस। लाइकेंस जो होते हैं वो सिम्बायोटिक एसोसिएशन होते हैं फंजाई और एल्गी के। इसमें फंजाई वाले पार्ट को जो है माइकोबायंट कहा जाता है। फंजाई को जो है माइको के नाम से बोला जाता है, तो इसलिए इस वाले पार्ट को जो है माइकोबायंट कहा जाता है लाइकन में, और इस वाले पार्ट को फाइकोबायंट कहा जाता है। तो ये फंजाई और एल्गी की सिम्बायोटिक रिलेशनशिप जो होती है उसे कहते हैं लाइकन। लाइकन में जो एल्गी कंपोनेंट होता है, ये एल्गी जो होता है ये होता है ऑटोट्रॉफ, और फंजाई जो होता है वो ऑब्वियसली हेटेरोट्रॉफ होता है। तो ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होती है, तो मतलब सिम्बायोटिक रिलेशनशिप का मतलब होता है कि दोनों जो पार्टीज़ हैं, दोनों जो ऑर्गेनिज्म है उनको फ़ायदा मिले, म्यूचुअल फ़ायदा मिले, इसलिए जो है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बनती है। अब इसमें जो है एल्गी फूड बनाता है और फंजाई को फूड प्रोवाइड करता है, और फंजाई जो है यहाँ पे शेल्टर प्रोवाइड करता है और प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है एल्गी को, और न्यूट्रिएंट्स जो है वो प्रोवाइड करता है एल्गी को सॉइल में से एब्जॉर्ब करके। तो इस तरीके से दोनों का फ़ायदा होता है और ये दोनों जो है सिम्बियोटिक रिलेशनशिप में एक साथ रहते हैं फंजाई और एल्गी, और इसको जो है लाइकन्स कहा जाता है। और लाइकन्स जो है बहुत ही अच्छे इंडिकेटर होते हैं पॉल्यूशन के। पॉल्यूटेड एरिया में जो है लाइकन कभी भी ग्रो नहीं करता है। तो इसी के साथ जो है आपका चैप्टर टू बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन ख़त्म हो, हो चुका है। तो आई होप आपको सारी चीज़ें समझ आई होंगी। अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आया तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं।